नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा बड़ी खबर बताने वाला हूं और जिसे जानकर आप बहुत ज़्यादा खुश भी होंगे। और ये भारत की बहुत बड़ी जीत भी है, क्योंकि भारत इस रणनीति पर पिछले एक साल से, लगभग जब से जब कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ था और मार्च का महीना था, तभी से इस रणनीति में लग गया था। और यकीन मानिए, भारत की इस रणनीति पर न सिर्फ हमारे देश में ही आलोचना हुई थी, बल्कि विदेशों में भी जितने देश थे सभी ने इसकी आलोचना करी थी। लेकिन भारत और भारत सरकार अपनी रणनीति पर टिकी रही और इसी का फल आज हमें मिला है। चलिए मैं आपको शुरू से बताता हूं, तभी मजा आएगा आपको बात जानने में भी। तो दरअसल हुआ क्या कि जब कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ था तो सभी को पता था कि चीन से कंपनियां भागने वाली हैं, ठीक है, लेकिन भारत ने उतना ज़्यादा उन्हें एक तरीके से अट्रैक्ट नहीं किया। ज़्यादातर कंपनियां चली गई वियतनाम। क्यों? क्योंकि भारत का ध्यान चीन से कंपनियां बुलाने पर नहीं था, पूरी दुनिया से कंपनियां बुलाने पर था। इसलिए भारत ने क्या किया, स्टार्टिंग से ही जो कॉर्पोरेट टैक्स था उसे दुनिया में सबसे कम कर दिया। इसके अलावा जो दुनिया भर की जो बड़ी कंपनी थी, मल्टीनेशनल कंपनी थी, जो क्वालिटी कंपनी थी, उन्हें अट्रैक्ट करना शुरू कर दिया। हाँ, चीन से भी कुछ कंपनियां जैसे कि विस्ट्रॉन आई थी जो एप्पल का निर्माण करती है, उसका बेंगलुरु में प्लांट एक लगा था, लेकिन जो बाकी कंपनियां थी वो भारत की रणनीतियों के कारण भारत आई थी। क्यों भारत चीन से कंपनियां ज़्यादा नहीं बुलाना चाहता था, आपके मन में भी सवाल होगा। तो इसका कारण यह था कि भारत को उन कंपनियों पर भरोसा नहीं था। मान लीजिए कल को वो चीन से भारत आ रही थी तो ऐसा भी तो हो सकता है कि वो अपने देश के, जैसे कि अमेरिका या यूरोपियन देशों के कहने पर भारत से चीन चली जाए या कहीं और चली जाए। तो ऐसे में भारत यहाँ पर इनकी तरफ अट्रैक्ट नहीं था, भारत तो उन्हें अट्रैक्ट करना चाहता था जो भारत में रहकर जेन्युइनली बिजनेस करना चाहती थी और लंबे समय तक भारत में टिकना चाहती थी। और इन्हीं कंपनियों को भारत बुलाने के लिए भारत ने एक और रणनीति अपनाई थी डबल टैक्सेशन की, यानी कि भारत में बाहर से इंपोर्ट होने वाले सामानों पर ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स लगाना शुरू कर दिया, लगभग हंड्रेड परसेंट। यानी अगर कोई चीज़ विदेशों में सौ रुपये की है, भारत में वो दो सौ रुपये की बिकी। बहुत से लोगों ने इसकी आलोचना भी करी कि जी बहुत सी कंपनियां तो ऐसी हैं कि वो शुरुआत में बाहर से इंपोर्ट करेंगे सामान, भारत में अपना बिजनेस देखेगी चलेगा नहीं चलेगा और फिर भारत में बनाएगी। ऐसे में जो इंपोर्ट ड्यूटी है उससे उस कंपनी का सामान बिकेगा ही नहीं और वो कंपनी कभी ना भारत आएगी ना भारत में बनाएगी। लेकिन भारत की सोच क्या थी, एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ टेस्ला का। तो टेस्ला का प्लान ये था शुरुआत में, जब फरवरी जनवरी फरवरी में खबर आएगी टेस्ला भारत आएगी, कि टेस्ला शुरुआत के ही एक डेढ़ साल बाहर से जो अपनी कारें हैं वो बनाकर भारत में इंपोर्ट करेगी और बेचेगी। लेकिन भारत के डबल टैक्सेशन के कारण जो टेस्ला की कारें थी लगभग एक करोड़ तक जाने की आशंका थी। ऐसे में टेस्ला ने अपनी रणनीति बदली और कहा कि जी हम बाहर से कार के कल पुर्जे लाएंगे और भारत में उन्हें जोड़ कर यानी कि असेंबल कर कर बेचेंगे। और ये सिर्फ टेस्ला ही नहीं, जितनी भी मोबाइल कंपनियां थी जैसे कि चीनी कंपनी थी शाओमी, इसके अलावा दुनिया की जितनी भी लगभग कंपनियां भारत आ रही थी सभी ने यही रणनीति अपनानी शुरू कर दी। लेकिन भारत ने इनकी चालाकी पिछले बजट में हटाकर रख दी। कैसे? भारत ने सबसे पहले तो इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी। दूसरा काम भारत ने किया कि जो ऑटो पार्ट्स भारत आते हैं बाहर से इंपोर्ट होकर, उन पर भी टैक्सेशन बढ़ा दिया, जिससे कि असेंबली की भी रणनीति इनकी खत्म हो गई।
ऐसे में भारत की एक बार फिर आलोचना हुई कि जी भारत ऐसा क्यों कर रहा है, इससे तो जो टेस्ला वगैरह कंपनियां ही आएंगी ही नहीं कभी भारत। लेकिन भारत ने ये जो जोखिम लिया था उसका फल आज भारत को एक बार फिर से मिला है। दरअसल टेस्ला की तरफ से ऐलान ये हुआ कि टेस्ला भारत में ही अब मैन्युफैक्चरिंग करेगी और इसके लिए प्लांट सेटअप करेगी कर्नाटका में। ना सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग करेंगी बल्कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट का जो एक प्लांट है वो भी लगाया जाएगा। अब इससे फ़ायदा देखिए भारत को कितना हुआ है। अगर असेंबली होती तो भारत में मुश्किल से इनका काम हो जाता पाँच से लेकर दस हज़ार मजदूरों से ही, लेकिन जब बड़े लेवल पर मैन्युफैक्चरिंग होती है, जब गीगा फैक्ट्री लगती है टेस्ला की, उसमें हजारों हजारों वर्कर्स की जरूरत पड़ती है और रोजगार ज़्यादा उत्पन्न होता है। और सिर्फ ये टेस्ला का उदाहरण नहीं है, टेस्ला के अलावा बात करें तो जो यूरोप की सबसे बड़ी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है पीएसए ग्रुप, उनके सिट्रोन भारत में प्लांट लगा रही है आंध्र प्रदेश में। इसके अलावा जो किया मोटर्स है वो प्लांट, उसने प्लांट लगाया हुआ है अपना जो अपना आंध्र प्रदेश में ही। इसके अलावा बहुत सारी कंपनियां हैं जो लगातार भारत आ रही है। और टेस्ला का आना खास इसलिए है, और मैंने उदाहरण इसलिए दिया क्योंकि टेस्ला अपने आप में एक ग्लोबल ब्रांड है। टेस्ला अगर भारत आता है तो भारत की भी ब्रांडिंग होती है, क्योंकि टेस्ला ज़्यादा देशों में कार नहीं बनाता, सिर्फ अमेरिका, इसके अलावा यूरोप में, और इसके अलावा तीसरा देश है चाइना, और चौथा बनेगा भारत। जी हाँ, चीन की भी यहाँ पर रणनीति फैली हुई है कि चीन को भी लग रहा था कि आने वाले समय में टेस्ला चीन में ही कार बनाकर भारत में एक्सपोर्ट करेगा, लेकिन टेस्ला ने फिलहाल इस प्लान को कैंसिल कर दिया है। वो भारत में ही कार बनाएंगे और भारत से ही बाकी के अरब देशों को भी एक्सपोर्ट किया जाएगा, क्योंकि जो अरब देशों से भारत की जो दूरी है वो काफ़ी कम पड़ती है, जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो भी कम आएगी। ऐसे में बताया जा रहा है कि जो भारत में लगा हुआ प्लांट होगा वो बहुत ही बड़े लेवल पर बनाया जाएगा, जो बहुत ही ज़्यादा कारें बनाकर एक्सपोर्ट करेगा और साथ ही भारत में भी बेचेगा। तो अब कई लोगों का सवाल होगा कि टेस्ला की भारत में कीमत अब क्या होगी भारत में ही मैन्युफैक्चर होने के बाद। तो अंदाजा बताया जा रहा है कि 35 से 40 लाख के बीच स्टार्टिंग कीमत होगी, क्योंकि जो टेस्ला है वो भारत के जो लग्जरी मार्केट है उसे टारगेट करेगा। हालांकि कई लोगों को निराश होने की जरूरत नहीं है, जो कार नहीं ले सकते उन्हें क्या कर सकते हैं, टेस्ला भारत में बताया जा रहा है कि सोलर रूफटॉप भी बेचेगा, यानी कि जो आपकी छत है उसे सोलर प्लेट के एक तरीके से रिप्लेस कर देगा और काफ़ी मजबूत होती है वो। जी हाँ, यानी कि आपने कुछ पत्थर मारा और टूट गई, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। ड्यूरेबिलिटी टेस्ट अमेरिका में उसके काफ़ी हो चुके हैं। आप अपनी छत को पूरी तरीके से कवर कर दीजिए टेस्ला के जो सोलर रूफटॉप से, और फिर आपका घर शत प्रतिशत जो सोलर ऊर्जा से ही चलेगा और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा कि जो सोलर रूफटॉप है या फिर कंक्रीट की ये छत है। तो मेरा एनालिसिस आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.